आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है नाइट्रोएथेन का जिंक अमोनियम क्लोराइड द्वारा अपचयन करने पर एथिलैमीन प्राप्त होता है। तो ये स्टेटमेंट गलत है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत है। अब हम यहाँ पे इसका रीज़न बताएंगे कि ये क्यों गलत है। सबसे पहले तो हमें नाइट्रोएथेन का फॉर्मूला पता होना चाहिए और इसका फॉर्मूला है C H three C H two N O two, ठीक है। नाइट्रो ग्रुप इसमें जुड़ा हुआ है, दो कार्बन है तो एथ, और क्योंकि ये सभी सिंगल बॉन्ड से जुड़े होंगे तो इसे क्या बोलेंगे, नाइट्रोएथेन, ठीक है। और अब यहाँ पे क्यों गलत है इसका आंसर, एथिलैमीन हमें यहाँ नहीं प्राप्त होती है, यहाँ हमें दूसरा प्रोडक्ट मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिएक्शन कराते हैं, ये रिएक्शन क्या कहलाती है, ये रिएक्शन कहलाती है आंशिक अपचयन, ठीक है, क्योंकि इसमें पूरी तरह से इसका अपचयन नहीं होता है, आंशिक रूप से होता है केवल। C H three C H two N O two, इसकी रिएक्शन कराएंगे जिंक और N H four C L की प्रेजेंस में, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, C H three C H two N H O H और साथ ही में एच टू ओ बाहर निकलेगा। तो ये क्या है, ये एक टाइप का हाइड्रोक्सिल एमीन हमें यहाँ पे मिल रहा है। तो हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि एन एल्किल हाइड्रोक्सिल एमीन यहाँ पे अभिक्रिया के बाद में प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो यहाँ हम लिख लेंगे ethyl hydroxyl amine, ethyl hydroxyl amine, ठीक है। और हमें ये किससे मिला है, ये मिला है नाइट्रोएथेन से। तो जो हमें स्टेटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन में, उसके अकॉर्डिंग ये रिएक्शन में हमें एथिलैमीन नहीं प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो गलती है वो कहाँ है, वो इसमें है। यहाँ पे बोल रहा है कि अपचयन करने पे एथिलैमीन प्राप्त होगा, जबकि ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो हमें फाइनल प्रोडक्ट मिलेगा वो मिलेगा एक प्रकार का हाइड्रोक्सिल एमीन, जिसका नाम है एथिल हाइड्रोक्सिल एमीन, ठीक है। और ये जो रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं कि ये एक प्रकार का आंशिक अपचयन हो रहा है, ठीक है। और ये किसका रासायनिक गुण है, ये एमीन्स का रासायनिक गुण भी कहलाता है, आंशिक अपचयन।
ठीक है? और संपूर्ण अपचयन में क्या होता है कि जो नाइट्रो एथेन अगर हम लेंगे तो उसमें क्या होगा कि वो पूरा पूरा एमीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है? अगर हमने यहाँ पे नाइट्रोएथेन लिया है तो वो बन जाएगा प्राथमिक एमीन, यानी कि एक एल्किल एमीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ अगर हम इसकी रिएक्शन नॉर्मल वैसे देखें तो यहाँ पे क्या होगा कि आर एन ओ टू जब रिएक्शन करेंगे जिंक N H four C L की प्रेजेंस में तो हमें यहाँ पे एक हाइड्रोक्सिल एमीन मिलेगी, ठीक है? और ये है आंशिक अपचयन। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।